नमस्कार साथियों, मैं rahul sharma Dishaa academy के इस प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। किसी टेक्निकल इशू की वजह से बीच में हमारी जो क्लास है दोस्तों, वो बीच में हमारी क्लास रुक गई थी, जिस वजह से हम यहाँ पर सिक्सटीन्थ क्वेश्चन तक हमारे पहुँच गए थे। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन के बाद से चलिए मैं फिफ्टींथ से शुरू कर देता हूँ, फिफ्टीन सिक्सटीन से वहाँ से हमारी लाइव क्लास रुक गई थी। उसके बाद ये वीडियो जो है वो मैं कंटिन्यू कर देता हूँ आप लोगों के लिए। अभी तक अगर आप लोगों ने हमारी लाइव क्लास वाला वीडियो जो चल रहा था वो नहीं देखा है तो मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में इधर आई बटन पे उसकी लिंक डाल दूंगा, तो आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा। बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा जलप्रपात नर्मदा नदी पर नहीं स्थित है, नर्मदा नदी पर नहीं है। तो इसके लिए मैं आप लोगों को बीस मिनट दूं, बीस सेकंड दूंगा, तो जल्दी जल्दी से आंसर लगाते जाइए। क्या होना चाहिए? धुआंधार, मानदार, दर्दी या चचाई। जल्दी जल्दी आंसर लगाते जाइए। दस सेकंड आपके ओवर हो चुके हैं, दस सेकंड ओवर हो गए हैं। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है दोस्तों, सही उत्तर जो है हमारे फिफ्टींथ क्वेश्चन का वो है चचाई। ठीक है, चचाई जलप्रपात जो है वो नर्मदा नदी पर स्थित नहीं है। ठीक है, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। हमारा अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा काला या सूखा जिला नहीं है। तो काला या सूखा जिला कौन सा नहीं है, तो दस सेकंड आप लोगों को इसके लिए भी बीस सेकंड मिलेंगे, तो जल्दी जल्दी आंसर करके बताइए। इंदौर, उज्जैन, मंदसौर या फिर भोपाल। तो जल्दी जल्दी से आंसर लगाइए, इसका क्या होना चाहिए। ट्वेंटी सेकेंड्स, जल्दी जल्दी आंसर लगाते जाइए दोस्तों। अंतिम दस सेकंड है आपके पास, जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी बताइए आंसर क्या होना चाहिए। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है दोस्तों, सोलहवां प्रश्न का हमारा सही आंसर होगा भोपाल। भोपाल जो है वो काले जिले की श्रेणी के अंतर्गत नहीं आता है। काले जिले जो है, इसके इस प्रश्न का उत्तर करने के लिए सबसे पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए काला या सूखा जिला बोला किसे जाता है। तो काला या सूखा जिला ही आज का बोनस प्रश्न रहेगा और आप लोगों को बताना है कि काला या सूखा जिला क्या होता है। तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मध्य प्रदेश में इंदौर, उज्जैन, मंदसौर, शाजापुर और रतलाम जो है ये काले जिलों की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। बात करेंगे हमारे सत्रहवें प्रश्न की कि निम्न में से कौन सी प्रदेश की पहली सिंचाई परियोजना है। बीस सेकंड है आपके पास, जल्दी से आंसर कीजिए इसका। बीस सेकंड शुरू हो गए हैं आपके। जोबट परियोजना, केन परियोजना, चंबल परियोजना या रानी अवंतीबाई सागर परियोजना। तो जल्दी जल्दी से आंसर करके बताइए। दस सेकंड आप लोगों के पूरे हो चुके हैं। कभी-कभी नेटवर्क की वजह से बहुत दिक्कत झेलनी पड़ जाती है। जल्दी जल्दी से आंसर कीजिए। लास्ट फाइव सेकंड्स हैं आप लोगों के पास। सेवनटीन्थ क्वेश्चन, और इस प्रश्न का जो दोस्तों सही उत्तर है वो है हमारा चंबल परियोजना। चंबल परियोजना जो है वो प्रदेश की पहली सिंचाई परियोजना है। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न परियोजनाओं में से किसे रानी अवंतीबाई सागर परियोजना कहा जाता है? आप लोगों का समय शुरू होता है अब, 20 सेकंड है आप लोगों के पास। चंबल परियोजना, बरगी परियोजना, बाणसागर परियोजना या राजघाट परियोजना। आप लोगों को बताना है रानी अवंतीबाई सागर परियोजना किसे कहा जाता है। अट्ठारहवां प्रश्न है आप लोगों के समक्ष, जल्दी बताइए। 10 सेकंड आप लोगों के पूरे हो चुके हैं, अंतिम 10 सेकंड आप लोगों के पास बचे हुए हैं, जिसमें से 5 सेकंड बचे हैं अब। तो जल्दी बताइए इस प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए। अट्ठारहवां प्रश्न, तो इस प्रश्न का दोस्तों सही उत्तर होगा बरगी परियोजना। बरगी परियोजना को ही रानी अवंतीबाई सागर परियोजना के नाम से जाना जाता है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन, नाइनटीन्थ क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है कि निम्न में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश एवं राजस्थान की सीमा निर्धारित करती है। आप लोगों का समय शुरू होता है दोस्तों अब, 20 सेकंड है इसके लिए आपके पास। ऑप्शन है केन नदी, बेतवा नदी, चंबल नदी, काली सिंध नदी। तो जल्दी बताइए मुझे, 10 सेकंड पूरे हो चुके हैं। ए बी सी डी में से क्या आंसर होना चाहिए इसका? यहाँ पर आंसर क्या होगा? 5 सेकंड शेष बचे हैं आप लोगों के पास 19वें प्रश्न का आंसर देने के लिए। और इस प्रश्न का सही उत्तर होगा चंबल नदी। ठीक है, चंबल नदी जिसे प्राचीन काल में धर्मावती, चर्मणवती, चर्मावती भी कहा जाता था। ठीक है, तो यही जो है ये आपके मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा का निर्धारण करती है। बात करेंगे 20वें प्रश्न की कि राज्य की प्रथम विद्युत परियोजना गांधी सागर बांध किस नदी पर स्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपका समय शुरू होता है दोस्तों अब। चंबल नदी, बेतवा नदी, काली सिंध नदी या केन नदी। 20 सेकंड आप लोगों के पास हैं, जल्दी बताइए 20वें प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए। जल्दी जल्दी से आंसर करिएगा इस प्रश्न का, तेजी में आंसर कीजिए, क्या आंसर होना चाहिए इस प्रश्न का। दोस्तों सही आंसर जो होगा हमारे 20वें प्रश्न का वो होगा चंबल नदी। चंबल नदी पर मंदसौर में जो है गांधी सागर बांध परियोजना जो है वो है। बात करेंगे हमारे 21वें प्रश्न की। 21वां प्रश्न आप लोगों के समक्ष है, निम्न में से किसे शहीद चंद्रशेखर आजाद सागर परियोजना भी कहा जाता है? ए बी सी डी चार ऑप्शन आप लोगों के पास हैं, माता टीला बांध परियोजना, केन परियोजना, चोरल परियोजना या जोबट परियोजना। तो समय शुरू हो चुका है, 20 सेकंड है आप लोगों के समक्ष, जल्दी से आंसर करके बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट, शहीद चंद्रशेखर आजाद, बहुत ही बड़ा नाम, बहुत बड़े क्रांतिकारी रह चुके थे ये। H S R A, Hindustan Socialist Republican Association, Chandrashekhar Azad, Alfred Park. Time पूरा हो चुका है। जोबट परियोजना जो है उसी को शहीद चंद्रशेखर आजाद सागर परियोजना के नाम से जाना जाता है। बात करेंगे हमारे 22वें प्रश्न की, तो 22वां प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश एवं बिहार की संयुक्त परियोजना है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, आप लोगों का समय शुरू होता है अब। इस क्वेश्चन के लिए 30 सेकंड्स देता हूं आप लोगों को। चंबल परियोजना, बाणसागर परियोजना, पेंच परियोजना या चोरल परियोजना। 22वां प्रश्न आप लोगों के समक्ष, क्या होना चाहिए आंसर इसका? जल्दी जल्दी से आंसर कीजिए, 15 सेकंड पूरे हो चुके हैं।
पंद्रह सेकंड पूरे हो चुके हैं दोस्तों, बीस सेकंड, अंतिम दस सेकंड शेष हैं आप लोगों के पास, अंतिम पांच सेकंड शेष हैं आप लोगों के पास। तो बाईसवां प्रश्न, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बाण सागर परियोजना। ये परियोजना मध्य प्रदेश, सॉरी, ये जो परियोजना है ये परियोजना आपके मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश एवं बिहार की संयुक्त परियोजना है। ठीक है दोस्तों, तो आज का बोनस क्वेश्चन, बोनस क्वेश्चन है आपका, सूखे या काले जिले क्या होते हैं, ये आपको डिटेल में इसका आंसर देना है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, इसको अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। और मेरे लिए आप लोगों के क्या सजेशंस हैं, वीडियो कैसी बननी चाहिए, उससे रिलेटेड जो भी सजेशन है वो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। TELEGRAM CHANNEL की लिंक हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, TELEGRAM CHANNEL को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। वहाँ डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स के क्वेश्चन मैं डालता हूँ और वहाँ पर मैं जीएस जीके के क्वेश्चन डालता हूँ डेली बेसिस पे, तो उनको भी सॉल्व कीजिए। ज़्यादातर टाइम मेरा बिजी रहता है, मैं ज़्यादा वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड नहीं कर पाता हूँ। आपकी लाइफ से रिलेटेड या MPPSC pre mains या इंटरव्यू से भी रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो हमारा instagram channel Dishaa academy का है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, आप वहां पर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो आज की वीडियो का जो टारगेट है दोस्तों वो मैंने रखा है बीस लाइक का, तो आशा करता हूँ बीस लाइक सारे आप लोगों के प्यार के माध्यम से बीस लाइक मिल जाएंगे मुझे। वीडियो प्लीज़ शेयर कर दिया कीजिए, अगर आप लोगों का कोई भी स्टडी ग्रुप आप लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है तो प्लीज़ वहाँ तक वीडियो को शेयर कीजिए। अगर वीडियो आप लोगों के कोई स्टडी ग्रुप में आप नहीं जुड़े हुए हैं, कुछ आपके मित्र होंगे जो तैयारी कर रहे होंगे पीएससी की, उन तक वीडियो को शेयर कीजिए। अगर वो भी आप नहीं कर पाते हैं तो आप इतना मेरे लिए कर सकते हैं कि इस लिंक को अपने व्हाट्सएप के जो स्टेटस होता है ना, स्टेटस में आप वहाँ पर उस लिंक को लगा लीजिए। इतना मेरे लिए कर दीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी के साथ मैं rahul sharma आप लोगों से विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत। एक बात और, जो ज्योग्राफी का जो टेस्ट बचा हुआ है, ज्योग्राफी का टेस्ट आपका कल बारह बजे तक आपको दोपहर में मिल जाएगा, वो भी उसकी भी लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डालूंगा। प्लस लिंक जो है वो TELEGRAM CHANNEL पर डलेगी, तो TELEGRAM CHANNEL को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, जरूर फॉलो कीजिए मतलब। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।